जय हिंद दोस्तों, welcome to Shaurya classes. आज का हमारा टॉपिक है BA program third year sixth semester का। जी हाँ, सब्जेक्ट का नाम है एजुकेशन और बुक का नाम है शिक्षा में मीडिया, मीडिया in Education. अक्सर देखा गया है कि एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन बार-बार देखने को मिला है। तो आज की इस क्लास में हम सात क्वेश्चनों पर चर्चा करेंगे। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, इससे पहले हमारी और वीडियो आ चुकी है, अगर अभी तक आपने वो नहीं देखी है तो चैनल पे जाइए, वीडियो को वॉच कीजिए। काफ़ी सिंपल चैप्टर है, काफ़ी आसान है, तो आइए शुरू करते हैं। आपका जो चैप्टर का नाम है उसका नाम है शिक्षा में संचार। आपको सिर्फ दो तीन शब्दों को जानना है, उसके बाद ये काफ़ी आसान चैप्टर होने वाला है और आप अपने शब्दों में भी आप अपने उत्तरों को लिख सकते हो। तो आपका पहला क्वेश्चन ये बनता है कि भाई शिक्षा में संचार के विभिन्न साधनों का उल्लेख कीजिए, या फिर संचार का अर्थ क्या है उसके विभिन्न रूपों को प्रकट करिए। तो सबसे पहले हम यह जानने की कोशिश करते हैं संचार क्या होता है, जिसको हम इंग्लिश में कम्युनिकेशन के नाम से भी जानते हैं। भाई संचार क्या होता है? संचार में क्या होता है कि एक व्यक्ति के विचारों को, उसकी सोच को, उसके अनुभव को, उसकी जानकारी को, उसके ज्ञान को और अन्य चीज़ों को जब वो किसी कम्युनिकेशन के माध्यम से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाता है तो वो संचार कहलाया जाता है। जब आप किसी व्यक्ति से बात कर रहे हो, तो जैसे मैं हूँ, मैं आपसे बातें कर रहा हूँ, तो जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो मैं अपने विचारों को, अपनी सोच को, अपनी जानकारी को, अपने ज्ञान को, अपने अनुभव को आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो ये एक संचार है, एक कम्युनिकेशन है। आप अपने परिवार के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने स्कूल में, अपने आस पड़ोस में जिस माध्यम में बात करते हैं वो सभी संचार हैं, कम्युनिकेशन का एक जरिया है। तो संचार क्या होता है? संचार का अर्थ होता है जब एक व्यक्ति के द्वारा अपने विचार, अपनी भावना, अपनी जानकारी, अपने ज्ञान, अपने अनुभव को दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाता है तो वो संचार की प्रक्रिया के अंतर्गत ही कहा जाता है। इसमें हमने अभी यह जाना कि संचार के लिए दो व्यक्तियों का होना आवश्यक है। एक तरफ संचार कभी नहीं हो सकता। भाई अगर कोई व्यक्ति अपने आप से ही बातें करे तो दुनिया उससे बोलती है भाई ये देख, ये तो अपने आप में ही बड़बड़ाता है, ये तो पागल हो गया है। तो जब कोई एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति से बात करता है या एक व्यक्ति किसी दूसरे समूह से बात करता है, वो बात किसके माध्यम से होती है? विचारों के माध्यम से। वो अपने विचारों को दूसरों तक पहुंचाने की कोशिश करता है। आपके परिवार में आपके पेरेंट्स आपसे बात करते हैं तो वो अपना अनुभव आपके साथ शेयर करते हैं, अपने विचारों को आपके साथ शेयर करते हैं, अपनी भावनाओं को आपके साथ शेयर करते हैं, अपनी जानकारी को आपके साथ शेयर करते हैं, है ना, अपने ज्ञान को आपके साथ शेयर करते हैं। इसी प्रकार से जब क्लास में टीचर आपको पढ़ाता है तो वो आ, वो पाठ से संबंधित जानकारी आपके साथ शेयर करता है, अपने ज्ञान को आपके साथ शेयर करता है, अपनी भावनाओं को आपके साथ शेयर करता है, अपने विचारों को आपके साथ शेयर करता है। तो जब संचार क्या होता है कि एक व्यक्ति के द्वारा अपने विचार, अपनी सोच, अपनी भावनाएँ, अपनी जानकारी, अनुभव दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाना ही संचार कहलाया जाता है। अब आपको शायद ये समझ में आ गया। आपसे पूछा जाएगा संचार क्या है और संचार के माध्यम क्या है। भाई अब हम अभी हमें पता है कि संचार के लिए दूसरे व्यक्ति की भी आवश्यकता होती है। संचार हमेशा दो तरफा ही होता है, एक तरफा नहीं होता। It means इसके लिए एक तो भेजने वाला होना चाहिए, दूसरा जिसके पास वो संचार जा रहा है, पहुंच रहा है, वो भी होना चाहिए। आप खड़े होके शीशे में या फिर या फिर किसी एक वॉल पे नहीं बोल सकते कि भाई एक वॉल के सामने आप कंटिन्यूसली बोल रहे हो। It means दूसरा जब सुनने वाला ही नहीं है तो आप बोलोगे नहीं। It means कोई ना कोई होना चाहिए सुनने के लिए। अब हम बात करते हैं संचार में क्या होता है। संचार में एक होता है अपने विचारों को, भावनाओं को, जानकारी को भेजने वाला, एक होता है उसको रिसीव करने वाला। जो भेजने वाला होता है उसे संप्रेरक के नाम से जानते हैं, संप्रेषक के नाम से, प्रेषक के नाम से, और जिसके पास वो पहुंचता है अंतिम रूप से उसको रिसीवर के नाम से जाना जाता है। तो हम कह सकते हैं संचार में जो संचार जिसके माध्यम से भेजा जा रहा है उसे प्रेषक के नाम से जाना जाता है, और जो दूसरी तरफ जो उसको स्वीकार करता है उसे रिसीवर के नाम से जाना जाता है। काफ़ी सिंपल है, बहुत आसान चैप्टर है ये। इसके बाद संचार दो प्रकार से किया जा सकता है, एक तो प्रत्यक्ष रूप से होता है, एक अप्रत्यक्ष रूप से होता है। जब भी हम प्रत्यक्ष रूप से और अप्रत्यक्ष रूप से बात करते हैं तो हमारे मन में ये आता है यार ये प्रत्यक्ष क्या है और अप्रत्यक्ष क्या है। भाई प्रत्यक्ष होता है जो सीधे रूप से आमने सामने, फेस टू फेस। अप्रत्यक्ष होता है किसी दूसरे के माध्यम से आप उस चीज़ तक बात पहुंचाने की कोशिश करते हो। तो अब हम जानते हैं संचार प्रत्यक्ष रूप से कैसे होता है। यदि आप अपने फैमिली के साथ आमने सामने बैठ के वार्तालाप करते हो, बातचीत करते हो, तो वो संचार होता है प्रत्यक्ष रूप से। आप अपने परिवार के बीच में बैठ के बातचीत करते हो तो वो प्रत्यक्ष रूप से होता है। अगर वो किसी दूसरे चीज़ के माध्यम से हो रहा है, जैसे आप कहीं पे बाहर हो और आप अपने पेरेंट्स को फ़ोन करते हो, अपने फ्रेंड्स को फ़ोन करते हो, तो फ़ोन के माध्यम से ही, फ़ोन के द्वारा ही आप अपने पेरेंट्स से बात कर पा रहे हो, तो ये अप्रत्यक्ष है। पहले आपने फ़ोन पे जो कुछ बोला, फिर फ़ोन ने वो चीज़ आपके पेरेंट्स तक वो चीज़, वो आपके विचारों को पहुंचाया, तो ये अप्रत्यक्ष रूप से होता है।
अप्रत्यक्ष रूप के लिए किसी ना किसी साधन का होना आवश्यक है, जैसे फ़ोन का हो गया, चैट होगी, मेल होगी, मैसेज हो गए, टेक्स्ट हो गए, अच्छा टीवी हो गया, एसएमएस हो गया, एक्सेट्रा हो गए, है ना। तो जो ये अप्रत्यक्ष रूप से भाई आप अपने किसी फ्रेंड को मैसेज करते हो तो वो मैसेज वो जब आप करते हो तो वो क्या आपके सामने बैठा हुआ होता है? बिल्कुल नहीं। आप अपने फ़ोन के थ्रू, मैसेज के थ्रू से चैट करने की कोशिश करते हो, संचार करने की कोशिश करते हो, बातचीत करने की कोशिश करते हो, है ना। तो ये संचार के दो रूप होते हैं, एक होता है प्रत्यक्ष, एक होता है अप्रत्यक्ष। आपसे क्वेश्चन पुट किया जा सकता है कि संचार का अर्थ क्या है, संचार के अर्थ को स्पष्ट कीजिए, साथ के साथ संचार में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप के जो क्रियाएं उसको भी एक्सप्लेन कीजिए। अब हम बात करते हैं इसका दूसरा क्वेश्चन, बहुत सिंपल सिंपल है, काफ़ी सिंपल है इसमें। दूसरे क्वेश्चन में यहाँ पे चर्चा की गई है कि संचार प्रक्रिया के तत्वों की भूमिका या फिर घटकों को बताया। आपसे ये क्वेश्चन पुट किया जा सकता है कि भाई संचार प्रक्रिया के अंतर्गत जितने भी तत्व या फिर घटक आते हैं, तत्व और घटक एक से ही होते हैं, उनको एक्सप्लेन करना है। अभी हमने जाना संचार क्या है, भाई एक व्यक्ति के ज्ञान को, सोच को, विचार को दूसरे व्यक्ति तक पहुंचना ये संचार कहलाता है। अब इसमें क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए। सबसे पहले इसमें एक पॉइंट होना ना चाहिए जो मैं आपको बताता हूँ अभी। संचार में पहला पॉइंट है संदेश भेजने वाला। भाई संचार में क्या-क्या चीज़ें होती है, संचार में क्या-क्या चीज़ें होती हैं। संचार में एक व्यक्ति होना चाहिए जो कि संदेश भेज रहा है। जब भेजने वाला ही कोई नहीं होगा तो क्या रिसीवर कोई होगा? जब सिंपल सी बात है, आप अगर मेट्रो में जा रहे हो और आपको वहाँ पे कोई जानता नहीं है तो क्या आपको कोई आपका नाम सुनाई देगा? बिल्कुल नहीं। It means क्या है, अगर कोई आपको जानता है या फिर नहीं भी जानता और वो आपसे बात करने की कोशिश जब तक नहीं करेगा तब तक आप उसका उत्तर नहीं देने की कोशिश करते हो। दूसरे शब्दों में कि अगर कोई आपसे बात करने की कोशिश करता है, it means वो आपको कोई संदेश भेजने वाला है या वो आपको कोई वो आपको कोई संदेश या कोई बात कहने की कोशिश करता है या कोई अपने ज्ञान को या अपने विचारों को अभिव्यक्त करने की कोशिश करता है। तो संचार प्रक्रिया के जो तत्व है उसमें पहला तत्व क्या होता है कि एक प्रेक्षक का होना अनिवार्य है, मतलब जिसके माध्यम से संदेश को भेजा जाता है। तो प्रेक्षक कहा जाता है कि, कि जिसके माध्यम से एक के विचारों, एक के ज्ञान, एक की भावनाएँ, एक के अनुभव को दूसरे तक पहुंचाने की कोशिश की जाती है। अभी मैंने आपको बताया कि प्रेक्षक कौन होता है। प्रेक्षक वो होता है जो अपने विचारों को, अपनी सोच को, अपनी भावनाओं को, अपने ज्ञान को दूसरे तक पहुंचाता है, तो उसी को ही प्रेषक कहते हैं। अगर संचार हो, अगर किसी व्यक्तियों के बीच में संचार होता है तो संचार का पहला पॉइंट क्या है कि संदेश भेजने वाला व्यक्ति होना चाहिए। इसी के साथ साथ जो प्रेषक होता है वो सूचना को, अपने विचारों को, अपनी सोच को, अपनी भावनाओं को, अपने मत या वस्तुओं को या फिर घटनाओं आदियों की सूचना, आदियों की जानकारी दूसरे को भेजता है। उदाहरण के लिए कक्षा में शिक्षक के द्वारा दिया दिया गया ज्ञान या या फिर दिए गए विचार या फिर दिए गई सूचना, ये एक प्रेक्षक के द्वारा एक भेजा हुआ एक संदेश होता है जो कि बच्चों तक पहुँचता है। सेकंड में यहाँ पे बात करते हैं संदेश की सामग्री। भाई संदेश किस चीज़ का होता है? उस संदेश में ज्ञान होती है, सूचना होती है, विचार होते हैं, मत होते हैं, भावनाएँ होती है, आदि होते हैं। भाई अगर एक व्यक्ति कोई संदेश देने की कोशिश करता है, कुछ बातचीत करने की कोशिश करता है, तो उस बातचीत में क्या होता है? किसी के बारे में ज्ञान होगा, सूचना होगी, मत होएगी, भावनाएँ होगी, है ना, या फिर किसी घटना का वर्णन होगा। तो सं, तो संदेश में उसकी सामग्री को भी ऐड किया जाता है। भाई सिंपल है ना, अगर कोई व्यक्ति आपसे कुछ बात करने की कोशिश कर रहा है तो उस व्यक्ति का होना अनिवार्य है, मतलब होना ज़रूरी है। प्लस जो वो बातें कर रहा है उस वो आपसे कनेक्टेड होनी चाहिए या फिर आपके इंटरेस्ट से कनेक्टेड होनी चाहिए, तो उसमें कुछ सूचना होएगा, विचार होएगी, भावना आदि होएगी। थर्ड पॉइंट क्या है? मीडिया और संचार। वो किसके माध्यम से आपसे बात करने की कोशिश कर रहा है? ये मीडिया और संचार में क्या है कि जब कोई भी एक संदेश भेजने वाला आपसे बात करने की कोशिश करता है तो वो मौखिक रूप से बात करने की कोशिश करता है, विचारों के रूप में बात करने की कोशिश करता है, बातचीत के द्वारा बात बात करने की कोशिश करता है। एक होता है मौखिक रूप, एक होता है गैर मौखिक रूप। आपसे शॉर्ट नोट्स में ये भी क्वेश्चन पुट किया जा सकता है कि भाई संचार के मौखिक और गैर मौखिक रूपों में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो मौखिक रूप से होता है जो कि आमने सामने या फिर जो जो कि मुख के मतलब मतलब मुँह से जो कि आपके द्वारा तक संदेश पहुँच रहा है। अब मैं आपको जो संदेश पहुँचा रहा है वो एक मौखिक रूप से पहुँचा रहा हूँ, है ना, मीन्स जिसमें मेरी आवाज़ आप तक आ रही है। तो मौखिक रूप से संदेश भेजा जाता है। तो संदेश ज़रूरी नहीं है कि मौखिक रूप से ही हो, वो गैर मौखिक रूप से भी दिया जा सकता है। हो सकता है कि जो क्लास में टीचर है वो मौखिक रूप से वहाँ पे वो अभी प्रेजेंट है, तो वो कोई भाषण दे रहा हो या किसी पाठ का सार समझा रहे हो या अपने विचारों को प्रकट कर रहे हो या फिर बातचीत के द्वारा भी वो अपने ज्ञान को फैला सकते हैं। इसी के साथ साथ गैर मौखिक रूप से भी कम्युनिकेशन किया जा सकता है, जैसे कि इशारों में। आपने अक्सर देखा होगा जब आप किसी क्लास में बैठते हो तो आप इशारों में भी बात करने की कोशिश करते हो, या फिर शरीर की भाषा के द्वारा, संकेतों के द्वारा, कोई आ, मतलब कोड के द्वारा।
जब आप मेट्रो में जाते हो या फिर जब आप किसी भी रोड पे जाते हो तो वहाँ पे ट्रैफिक सिग्नल्स होते हैं, तो वो ट्रैफिक सिग्नल्स भी आपसे बात करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो बात मौखिक रूप से नहीं कर पाते, वो बात आपको बोलते नहीं हैं, वो कोड के माध्यम से, संकेतों के माध्यम से आपको बता दिया जाता है कि आपको राइट जाना है, लेफ्ट जाना है, रेड लाइट है इत्यादि। तो यहाँ पे गैर मौखिक रूप से ये बताया गया है कि आप अपने इशारों के माध्यम से भी, शरीर की भाषा के माध्यम से भी, शरीर के द्वारा भी आप अपनी उपस्थिति बता सकते हो, जैसे हाथ खड़े करके या फिर एक्साइटेड होके या फिर संकेतों के माध्यम से या फिर अपनी गर्दन को हिला के या फिर इनकार करके, मतलब आप इन प्रकार से भी आप अपने संचार के द्वारा अमौखिक रूप से भी आप अपने संचार की प्रक्रिया को निभा सकते हो। इसके बाद है संचार के रिसीवर। संचार, भाई मैंने अभी ये बोला कि भाई भेजने वाला होना चाहिए, जो वो भेज रहा है तो उसके पास कुछ ना कुछ संदेश होना चाहिए, दो पॉइंट। थर्ड पॉइंट, या तो वो जो भेज रहा है या तो वो मौखिक रूप से भेज रहा है या तो वो अमौखिक रूप से भेज रहा है। अगर वो मौखिक रूप से भेज रहा है तो वो अपनी बातों के द्वारा, बातचीत के द्वारा आप तक वो चीज़ें पहुँच रही है। अगर वो बातचीत के द्वारा नहीं वो मतलब संदेश देना चाहता तो किसी पत्र की किसी पत्र के द्वारा, कोड के द्वारा या फिर शारीरिक मतलब क्रिया के द्वारा आपको बताने की कोशिश करता है। जैसे आप किसी भीड़ में अपने फ्रेंड को ढूँढने की कोशिश करते हो और आप उससे फ़ोन पे बात करते हो कि भाई तू कहाँ पे खड़ा है, मैं तो मेट्रो पिलर नंबर इसके आसपास ही खड़ा हूँ। तो जब आप उस पर कॉल पे बात करते हो और वहाँ पे बहुत सारी भीड़ होती है और आपको वो दिखाई नहीं देता, तो आप फ़ोन पे ये बोलते हो चलो एक काम कर, तू अपना हाथ उठा और यहाँ से मैं भी हाथ उठाता हूँ, हाथ खड़ा कर ले, शायद मुझे भीड़ में आप नज़र आ जाओ। तो जब आप फ़ोन पे बात करते हो तो वो एक मौखिक रूप होता है, लेकिन जैसे ही आपने हाथ खड़ा करा और उसने आपको देख लिया तो ये अमौखिक हो गया, मतलब कि आपके हाथों के द्वारा उसको सूचना पहुँच गई, है ना। तो संचार के लिए रिसीवर भी होता है, आप अकेले अपने आप से बातें नहीं कर सकते, भाई करने वाले तो कर भी सकते हैं। तो इसमें क्या होता है, संचार प्राप्त करने वाला अंतिम व्यक्ति होता है। जब क्लास में टीचर बच्चों को पढ़ाता है तो जो बच्चे होते हैं वो अंतिम व्यक्ति होते हैं, अंतिम व्यक्ति होते हैं उस संचार को रिसीव करने के लिए। जी हाँ, इसके साथ ही साथ प्रतिक्रिया और समझने की योग्यता की आवश्यकता हो। भाई ठीक है, अगर आप किसी व्यक्ति से बातचीत करने की कोशिश करते हो तो यह ज़रूरी है कि जो आप बातचीत कर रहे हो सामने वाले को वो समझ में आए, आपके हाव भाव समझ में आए, आपकी लैंग्वेज समझ में आए। अगर आप किसी फॉरेनर से या फिर किसी पुर्तगाली से या फिर किसी ऐसे व्यक्ति से बात करने की कोशिश करते हो जिसको आपकी भाषा नहीं आती तो वो आपकी बातें सुनेगा तो सही, लेकिन उस पर रिएक्ट ऐसे ही करेगा जैसे उसको कुछ समझ में ही नहीं आ रहा हो। It mean सामने वाले की ये योग्यता होनी चाहिए कि जो आप ज्ञान समझाने की कोशिश कर रहे हो वो या तो मौखिक रूप से या फिर गैर मौखिक रूप से आपकी बातों को समझ पाए, है ना। तो ये आपको ये ये चार पॉइंट है और ये क्वेश्चन आने की संभावना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप यार लाइक नहीं करते, शेयर नहीं करते, चलो शेयर करो मत करो, लेकिन ये जो एक लाल वाला जो सिंबल है उसे ज़रूर दबा दो ताकि आने वाली वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहें। कमेंट ज़रूर कर दो, लाइक करो मत करो, शेयर करो मत करो, लेकिन कमेंट ज़रूर कर दो क्योंकि आपके कमेंट हमारे लिए मोटिवेशन का काम करते हैं। यार आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो कम से कम एक कमेंट तो बनता है भाई। तो चलो आपके अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट है भाई प्रतिक्रिया सामग्री। जब आप संचार के माध्यम से एक, एक अगला पॉइंट है प्रतिक्रिया सामग्री। आप जब संचार करते हो, जब एक टीचर किसी क्लास में बैठ के बच्चों के साथ को कन्वर्सेशन करता है, बातचीत करता है, अपने ज्ञान को बढ़ाने की कोशिश, अपने ज्ञान को फैलाने की कोशिश करता है, तो पाठ खत्म होने के बाद बच्चों से वो फीडबैक मान मांगने की कोशिश करता है कि भाई मैंने आपको अभी ये चैप्टर समझाया या फिर ये पोएम समझाया या फिर ये फॉर्मूला समझाया, अब आप मुझे बताओ अगर ऐसी कंडीशन होएगी तो अब आप लोग क्या करोगे। वो बच्चों से फीडबैक लेने की कोशिश करता है। तो प्रतिक्रिया सामग्री में क्या होता है कि फीडबैक देना पड़ता है। जैसे अगर कोई चैप्टर पढ़ाया जा रहा है तो टीचर बीच बीच में भी उनसे कुछ पूछ सकता है ताकि बच्चों का ध्यान उस चैप्टर में बना रहे। प्रतिक्रिया करना, तो बच्चे बीच बीच में प्रतिक्रिया करते हैं, हाँ जी सर हमें समझ में आ रहा है सर, अगर उसने ऐसा किया था तो वो वहाँ पे गया क्यों, तो वो कुछ भी क्वेश्चन रेज कर पुट कर सकते हैं। इसके साथ साथ है संचार के प्रवाह को बनाए रखने के लिए प्रतिक्रिया, बातचीत करना अति आवश्यक है, ताकि ये ना हो कि बच्चे बोर बोरियत के साथ उस लेक्चर को सुनते रहें। कुछ ना कुछ प्रतिक्रियाएँ होनी चाहिए, फीडबैक होना चाहिए। इसके साथ ही साथ है संचार के सूत्रधार या बाधाएँ को आपको पता होनी चाहिए कि भाई अगर कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति तक अपनी अपनी भावनाएँ, अपने ज्ञान, अपनी सूचनाओं को पर को पहुँचाने की कोशिश करता है तो उस व्यक्ति को ये पता होना चाहिए कि सामने वाला व्यक्ति सही है। मान लो सिंपल सी बात है, अगर कोई अगर व्यक्ति बहुत ज़्यादा उदास है और आप उसको कुछ समझाने की कोशिश करोगे तो शायद वो उस टाइम पे ना समझे। क्यों? क्योंकि क्योंकि मानसिक रूप से वो कुछ कहीं पे खोया हुआ है, मानसिक रूप पे उसे कहीं ना कहीं कुछ कुछ चोट लगी हुई है और उस वो शारीरिक रूप से तो सही है लेकिन मानसिक रूप से वो सही नहीं है। सपोज़ करो अगर किसी की फैमिली में कोई एक्सपायर हो जाता है और उसके फ्रेंड उसको कुछ समझाने की कोशिश करते हैं, बोलते हैं बेटा खाना खा ले, ये कर ले, वो कर ले, पर उस टाइम वो नहीं कर पाता। क्यों? क्योंकि उस टाइम उसका जो मन होता है वो कहीं और होता है, है ना। तो उस टाइम पे ज़रूरी है कि अगर संचार करना है, संचार को पूर्ण रूप से सही करना है, तो सामने वाले के शारीरिक रूप से भी वो सही होना चाहिए, मनोवैज्ञानिक रूप से भी वो सही होना चाहिए, पर्यावरणीय परिस्थितियाँ भी सही होनी चाहिए और वो और सारी सुविधा होनी चाहिए। सपोज करो अब जैसे आप किसी शादी में हो और आप एक साइड पे खड़े हो और आपका फ्रेंड किसी दूसरी साइड पे खड़ा है और आप अपने फ्रेंड को आवाज़ मारते हो कि भाई सुनील, अनिल, पुष्पा, जो भी कुछ है उसका नाम, और वो उसको वो वहाँ पे वो आवाज़ नहीं पहुँच पाती क्योंकि वहाँ पे काफ़ी तेज़ गति से गानों की आवाज़ें आ रही हैं, उसका साउंड काफ़ी तेज़ है, तो शायद वो नहीं सुन पाएगा क्योंकि पर्यावरणीय परिस्थिति उस टाइम पे आवाज़ सुनने की नहीं थी, क्योंकि क्योंकि डीजे चला हुआ था। इसी प्रकार से संचार का में जो बाधाएँ आती है वो ये सारी बाधा आती है कि मनोवैज्ञानिक रूप से वह व्यक्ति तो इस टाइम पे वो किसी से बात करने की उसकी इच्छा नहीं होती। जैसे आपके साथ भी हुआ होगा या क-, या कभी आपके फ्रेंड्स या फैमिली के साथ हुआ होगा कि कोई व्यक्ति अगर एक व्यक्ति डिप्रेशन में आ जाता है तो देखने, ऐसा देखने को मिलता है कि दूसरे व्यक्ति उससे बात करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जो व्यक्ति डिप्रेशन में आया हुआ है उसको बात करने की इच्छा नहीं होती, तो वो उनसे बात करना नहीं चाहता, है ना। तो ये संचार में बाधाएँ आती हैं। अब आपका तीसरा और क्वेश्चन और चौथा क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। तीसरा क्वेश्चन आपसे ये पुट किया जा सकता है कि कि कक्षा में विभिन्न प्रकार के संचार कौन से होते हैं। भाई ठीक है, मान लिया। दूसरा आपसे फोर्थ क्वेश्चन ये भी पुट किया जा सकता है कि मौखिक संचार और लिखित संचार में क्या अंतर है, मौखिक और लिखित संचार में। अब हम इन पे बात करते हैं। चलो जी, एक क्वेश्चन है कि कक्षा में विभिन्न प्रकार के संचार कौन से होते हैं। भाई जब भी कोई क्लास होती है तो उसमें तीन प्रकार के संचार होते हैं। एक होता है मौखिक संचार, एक होता है लिखित संचार, एक होता है अ-, अशाब्दिक संचार। अगर हम मौखिक संचार की बात करते हैं, आपसे दो क्वेश्चन अलग-अलग पुट किए जा सकते हैं। या तो क्वेश्चन आएगा कक्षा में विभिन्न प्रकार के संचार का उल्लेख कीजिए, या आप ये आपसे पुट किया जा सकता है कि भाई संचार के कितने प्रकार हैं या फिर विभिन्न प्रकार के संचारों का उल्लेख कीजिए, या आपसे ये क्वेश्चन पुट किया जा सकता <coughs> है सॉरी कि मौखिक तथा लिखित संचार कौन से होते हैं। तो अब हम इनमें दोनों क्वेश्चनों पे चर्चा करते हैं। अगर आपसे पुट किया जाए कि संचार के विभिन्न प्रकार, तो हम पहले बात करते हैं मौखिक संचार की। भाई विभिन्न प्रकार में मौखिक है, अशाब्दिक है और ये लिखित है। मौखिक स-, मौखिक संचार कौन सा होता है? मौखिक संचार वो होता है जो कि ध्वनियों के द्वारा बातचीत की जाती है, शब्दों के द्वारा बातचीत की जाती है, भाषाओं के द्वारा बातचीत की जाती है।
बोले गए शब्दों के द्वारा बातचीत की जाती है। जब मैं आपके साथ कुछ कम्युनिकेशन कर रहा हूँ, अभी मैं आपसे बातें कर रहा हूँ, तो मैं ये बात किसके द्वारा कर रहा हूँ? मैं बात ध्वनि के द्वारा कर रहा हूँ, एक भाषा के द्वारा कर रहा हूँ, मैं शब्दों के द्वारा आपसे बात करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये इसमें क्या होता है, इसमें ध्वनि की आवश्यकता होती है, इसलिए मौखिक रूप से ये संचार किया जाता है। इसमें भाषा के द्वारा किया जाता है, कोई ना कोई एक भाषा होएगी, हिंदी, इंग्लिश, कोई सी भाषा हो सकती है। बोले गए शब्दों के द्वारा दूसरे तक अपनी बातों को पहुंचाने की कोशिश की जाती है। उचित स्वरों का उपयोग, जो आप भाषा का उपयोग कर रहे हैं उसमें आपको यह देखना है कि जो आप शब्दों का यूज़ कर रहे हैं वो उचित हो। अब जैसे कोई अनजान व्यक्ति कोई दूसरी भाषा आपसे बोलता है तो आपको वो कुछ समझ में नहीं आएगा, क्योंकि आपको वो स्वर ही नहीं आती, आपके लिए वो स्वर उचित नहीं है। इसके साथ साथ शिक्षक द्वारा, जैसे उदाहरण की अगर हम बात करें तो शिक्षक द्वारा एक छात्र को खड़े होने के लिए के लिए कहना, तो ये एक संचार का मौखिक रूप है। भाई एक शिक्षक ने क्लास में बच्चों को ये बोला, भाई आप खड़े हो जाओ, तो तो जो टीचर है उसने मौखिक रूप से ये एक बच्चे को बोला है, तो वो तो वह बच्चा खड़ा हो जाता है। अगर हम शाब्दिक अशाब्दिक संचार की बात करें तो इसमें केवल और केवल शब्दों के बिना संचार होता है, मतलब शब्द के बिना संचार करने की कोशिश की जाती है। इसमें शब्द नहीं होते, इसमें शारीरिक भाषा होती है, इसमें हाव भाव होते हैं। जैसे शारीरिक भाषा, अगर अगर जैसे मैंने आपको पहले बताया था, जैसे हाथ खड़े करना, जैसे अपनी नाड़ को हिलाना, यस नो करना अपने शरीर के द्वारा, या फिर शारीरिक भाषा में आपके आपके शरीर की शरीर की क्रिया आ जाती है कि आप अपने शरीर, शारीरिक भाषा के द्वारा किस प्रकार से संचार करने की कोशिश करते हैं। इसके बाद है चेहरे के हाव भाव। अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप मतलब एक अच्छा चेहरा बनाते हो, अगर आपको समझ में नहीं आता तो आप अपने माथे पर तोड़ी डालने के लिए पता नहीं क्या, अगर आपका अगर आपका क्लास में इंटरेस्ट है तो आप और मतलब क्यूरियोसिटी के साथ सुनने की कोशिश करते हो। लेकिन अगर आपको फील हो रहा है कि बोर बोरिंग क्लास हो रही है तो आप उबासियाँ लेने की कोशिश करते हो या आप सैड फेस बनाने की। इन शॉर्ट जो आप व्हाट्सएप पे, Facebook पे, Instagram पे इमोजी का इस्तेमाल करते हो ना, वो सभी चेहरे के हाव भाव, वो आपके हाव भाव को बता देता है कि आप इंटरेस्टिंग हो या फिर नहीं हो बातचीत करने में। इसके साथ साथ हाथ की हरकत, मतलब हाथों के द्वारा ये है बताना कि आप संचार करना, जैसे हाथ मिलाना या फिर इत्यादि, तो हाथों के द्वारा भी संचार की अवस्था को जाना जा सकता है। आँखों के संपर्क, अगर आप किसी से बातचीत कर रहे हो और उसकी आँखों का संपर्क आपसे नहीं है तो इसका अर्थ क्या है कि वह व्यक्ति आपसे बातचीत नहीं करना चाहता, और आँखों के संपर्क के द्वारा अगर वह आपसे बातें कर रहा है, it means उसका इंटरेस्ट आपकी बातों में आ रहा है आ रहा है। इसके साथ साथ है आवाज़ के स्वर, आवाज़ के स्वर भी संचार को बताते हैं कि अगर आप किसी से बातचीत करते हो और, और वो आपके आंसरों को अच्छे स्वर में दे देता है, इट मीन्स कि वो बातचीत को कंटिन्यू करना चाहता है। अगर वो जैसे Facebook या फिर व्हाट्सएप पे बात होती है, हूँ कर देते हैं, ओके कर देते हैं, हूँ कर देते हैं, इट मीन्स क्या है, तो ये आवाज़ तो नहीं है, ये स्वर है कि भाई ठीक है, ये ये बंदा ऐसे ही टालम टाली कर रहा है। तो जो आवाज़ होता है, अगर कोई व्यक्ति गुस्सा होता है तो वो थोड़ा अग्रेसिव या ऊंची आवाज़ में बोलने की कोशिश करता है, है ना। तो आवाज़ के स्वर से भी संचार का पता चल पता किया जा सकता है। इसी के साथ साथ उदाहरण के लिए एक छात्र के बोलने पर शिक्षक द्वारा सिर हिलाना, शिक्षक द्वारा सहमति देना। जब एक शिक्षक अपने छात्र को बोलता है भाई तुम इस पाठ का सार सुनाओ, तो ये मौखिक संचार का उदाहरण हो गया। जब वह बालक उस सार को सुनाने की कोशिश करता है खड़े होके, तो भी ये मौखिक हो गया। लेकिन लेकिन जब शिक्षक उस संचार उस सार को सुनता है और बीच बीच में अपना सिर हिला रहा है, अच्छा हम्म ओके, ऐसे ऐसे सिर हिला रहा है, हम्म हम्म कर रहा है, इट मीन्स वो अशाब्दिक संचार है। मतलब टीचर की सहमति है कि हाँ भाई वो जो बच्चा बोल रहा है वो सही बोल रहा है, उसके पार्ट का जो संचार वो वो पार्ट का जो जो पार्ट का जो सार सुना रहा है वो बिल्कुल सही है। अब आपको शायद समझ में आ गया। इसके साथ साथ हम बात करते हैं लिखित संचार की। भाई लिखित संचार क्या है, बहुत सिंपल है, मतलब इससे सिंपल कुछ है ही नहीं। अभी हमने बात करी मौखिक और अशाब्दिक, अब हम बात करते हैं लिखित संचार की। भाई लिखित संचार कौन सा होता है? लिखित संचार में क्या होता है कि एक लिखित रूप में होना चाहिए। भाई लिखित रूप में सूचना होना चाहिए, या फिर सूचना भेजने वाला या फिर प्राप्त करने वाला। जैसे आप व्हाट्सएप करते हो, व्हाट्सएप पे आप टेक्स्ट मैसेज करते हो, Facebook पे आप मैसेज करते हो, ईमेल करते हो, चैट करते हो, ये ये क्या है, ये सारा एक लिखित रूप में होता है। भाई संचार का सबसे भरोसेमंद जो कार्य होता है वो एक लिखित रूप में माना जाता है। इसीलिए कहा जाता है जो बातें बोल के नहीं समझाई जा सकती वो बातें लिख के समझाई जा सकती है। और यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो आँखों वाला एक एग्जाम्पल था कि आँखों के संपर्क के द्वारा, इसमें पहले के टाइम में क्या होता था, बड़े बूढ़े जो लोग होते थे उनकी आँखों की शर्म होती थी, तो वो उनकी आँखों के द्वारा ही कोई छोटा बच्चा सिगरेट छोड़ देता था, परंतु आज के टाइम में आँखों की शर्म ही नहीं है। तो यहाँ पे लिखित संचार को बताने की कोशिश की गई है कि भाई जो व्यक्ति आप, जो चीज़ आप मुंह से नहीं बोल सकते वो शब्दों के द्वारा बोल सकते हो, क्योंकि शब्द एक ऐसी चीज़ है जो सबसे भरोसेमंद है। शब्द ही लोगों के संबंध स्थापित करता है और शब्द ही लोगों में खटास लाने की कोशिश करता है। तो शब्दों को काफ़ी तोल मोल के यूज़ किया करो।
क्योंकि हाथों की चोट से तो उभरा जा सकता है पर शब्दों की चोट से उभरा नहीं जा सकता। तो इसलिए कहा जा सकता है कि लिखित रूप से सूचना भेजना और प्राप्त करना ये लिखित संचार के एक उदाहरण है। इसके साथ साथ संचार का सबसे भरोसेमंद जो एक प्रकार है वो लिखित है, क्योंकि इसमें एविडेंस हो जाता है, इसमें प्रूफ हो जाता है। भाई कोर्ट जब जो कोर्ट होता है या फिर जो जज साहब होते हैं वो ये बोलते हैं कोई एविडेंस है, कोई एक लिखित रूप में है, इसलिए आपका कॉन्स्टिट्यूशन भी लिखित रूप में है क्योंकि ये सबसे भरोसेमंद है। इसी के साथ साथ संचार के लिखित रूप को या तो टाइप किया जाता है या किसी लिपि के द्वारा उकेरा जाता है, जैसे पत्र हो गया, ईमेल हो गया, नोट्स हो गए, ब्लॉग हो गए, ये किताबें हो गई या बिल बोर्ड इत्यादि, ये एक लिखित रूप में होते हैं। उदाहरण के लिए असाइनमेंट द्वारा परीक्षण की जांच करना, है ना, तो ये एक लिखित रूप में होता है। जब समय समय पे आपके एग्ज़ाम्स होते हैं, अभी भी आपके जो एग्ज़ाम्स होने वाले हैं, ये क्यों? ताकि आप अपनी भाषा, आप अपने अपने ज्ञान को, अपने भाव को, अपने विचारों को, अपनी भावनाओं को लिखित रूप में प्रकट कर दो, है ना। तो ये सारा एक लिखित संचार है। अब पांचवा क्वेश्चन आपका ये पुट किया जा सकता है कि कक्षा में प्रभावी संचार के लिए क्या-क्या रणनीति होनी चाहिए। भाई एक ऐसा संचार बनाओ कि जिसके माध्यम से मतलब एक अच्छी तरह व्यक्तियों को या बच्चों को समझ में आ जाए। इन शॉर्ट इस क्वेश्चन में बात करने की कोशिश की गई है कि संचार के लिए कौन-कौन सी रणनीति बनाई जाए ताकि संचार काफ़ी अच्छी तरह से समझा जा सके। ठीक है, अब इसमें बात करने की कोशिश की गई है। पहला पॉइंट है सहायक संबंधों के साथ साथ एक सुरक्षित अधिगम वातावरण। भाई संचार तभी अच्छी तरह माना जाएगा जब व्यक्तियों को या बच्चों को बातचीत करने का एक वातावरण दिया जाए। भाई सिंपल सी बात है, जब आप छोटे बच्चे थे या जब आप क्लास में थे, स्कूल में थे, आपने देखा होगा कि आप उस सब्जेक्ट में ज़्यादा अच्छी तरह पढ़ पाते हो जिस सब्जेक्ट के टीचर आपके साथ थोड़े घुले मिले होते हों, आपसे थोड़े हँसी मजाक भी करते हैं। लेकिन कुछ कुछ ऐसे टीचर होते हैं जो काफ़ी स्ट्रिक्ट होते हैं, जो बात करना भी पसंद नहीं करते। तो उस क्लास में जो स्ट्रिक्ट टीचर्स होते हैं उस क्लास में अक्सर बच्चे अपनी समस्या को नहीं पूछ पाते। तो यहाँ बताने की कोशिश की गई है कि सहायक संबंधों के साथ एक सुरक्षित अधिगम वातावरण मीन्स के एक ऐसा वातावरण होना चाहिए जो एक सुरक्षित भी हो, जहाँ पे बच्चे सीख सकें। अधिगम क्या होता है? अधिगम होता है सीखना, अधिगम होता है लर्निंग करना। अधिगम किसी कार्य को सीखने की जो पद्धति होती है उसी को अधिगम कहा जाता है। तो अब आपको समझ में आ रहा है। इसके साथ ही साथ है बातचीत के द्वारा अधिगम का वातावरण को बनाना या अधिगम वातावरण का निर्माण करना। भाई जो क्लास में जो क्लास टीचर है वो बातचीत के द्वारा ऐसा माहौल तैयार कर देते हैं कि जो कि पढ़ने लिखने का माहौल हो, जिससे बच्चे हेजिटेशन ना फील करें कुछ पूछने में। इसी के साथ साथ है भागीदारी के द्वारा ज्ञान का विकास करना। तो टीचर क्या करता है टीचर छोटे छोटे ग्रुप में बच्चों को डिवाइड कर देता है। जैसे आपने देखा होगा, जैसे कोई असाइनमेंट दे दिया जाता है कि भाई आठ बच्चों का एक ग्रुप होएगा, दूसरे आठ बच्चों का दूसरा ग्रुप, तीसरे आठ बच्चों का तीसरा ग्रुप, इनको कुछ असाइनमेंट दे दिया जाएगा ताकि बच्चे छोटे छोटे ग्रुपों में एक दूसरे के अभी एक दूसरे से के अनुभवों से सीख सके, उनसे ज्ञान अर्जित कर सके और अपना असाइनमेंट और अपने कौशल का विकास कर सके। तो भाई अगर पचास बच्चे हैं या चालीस बच्चे हैं, चालीस बच्चों को अगर एक सा काम दिया जाएगा तो शायद वो इतनी आसानी से नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर आठ बच्चों के ग्रुप बांट के पांच ग्रुप बांट दिए जाएं, है ना, तो और पांचों को अलग अलग टॉपिक या असाइनमेंट दे दिया जाए तो वो आठ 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 बच्चे मिल के एक एक उस टॉपिक पे अपनी बातों को, अपने ज्ञान को, अपनी नॉलेज को, अपनी भावनाओं को, अपने कौशल को एक दूसरे से शेयर करेंगे, जिससे उनका विकास होगा, जिससे उनको सीखने का और अच्छा वातावरण उपलब्ध किया जा सकता है। इसी के साथ साथ है बच्चों को सीखने के अवसर आदान प्रदान आदान प्रदान करने वो चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि एक बच्चा है उसी को बार बार खड़ा करके आप क्वेश्चन पूछ रहे, नहीं, आपको दूसरे बच्चों को भी टाइम देना चाहिए, दूसरे बच्चों की समस्या सुननी वो चाहिए। इसके साथ साथ है बच्चों के नाम लेकर ज्ञान को साझा करना चाहिए। भाई अक्सर देखा गया है जो टीचर होते हैं वो सिर्फ एक या दो बच्चे से ही बार बार क्वेश्चन पुट करते हैं, क्योंकि उनकी नज़रों में वही बच्चा इंटेलिजेंट होता है, इसलिए उनको उन्हीं के नाम होते हैं याद। ये ज़रूरी नहीं है कि एक एक टीचर को सब बच्चों के नाम याद हो, लेकिन ज़्यादातर बच्चों के नाम याद हो सकते हैं। तो यहाँ बताने की कोशिश की गई है कि अगर बच्चों के नाम लेकर उनसे अपना ज्ञान को साझा करने की कोशिश की जाए टीचरों के द्वारा, तो ये काफ़ी एक अच्छा संचार के लिए रणनीति समझी जा सकती है। बस छोटा सा हो रहा है, दो एक पेज, एक दो पेज है। इसी के साथ साथ है सामूहिक कार्य की अधिकता। तो यहाँ पे बताया अभी मैंने ये बोला गया कि छोटे छोटे असाइनमेंट दे के बच्चों को आठ आठ बच्चों का ग्रुप बना के, मतलब असाइनमेंट के थ्रू उनको कार्य दिया जा सके ताकि वो अपने ज्ञान का वृद्धि कर सके, कौशल की वृद्धि कर सके, अपने अपनी नॉलेज की वृद्धि कर सके। इसके साथ साथ टीम वर्क द्वारा कार्य को किया जा सके, छोटे समूहों में काम करने उनको एक आदत हो जाए, वो कुछ नया सीखे, जिससे एक दूसरे के विचार आसानी से सम, समझ कर कौशल में वृद्धि कर सके। साथ के साथ है अधिक पाठों की योजना बना सके। भाई आठ अगर क्लास में चालीस बच्चे हैं और आठ बच्चों का एक ग्रुप बना दिया जाता है तो आठ पंजे चालीस, पांच ग्रुप बना दिए जाए और पांच ग्रुप को अलग अलग चैप्टर की समरी और अलग अलग चैप्टर का बता दिया कि आपको पहला चैप्टर तैयार करना है, आप आठों को, आपको दूसरा, आपको तीसरा, आपको, तो इससे क्या होगा कि पांच चैप्टर तैयार भी हो जाएंगे और उन आठ उन आठों बच्चों को की रिवीजन हो जाएगी। एक ग्रुप दूसरे एक ग्रुप स्टेज पे आके या फिर क्लास के मंच पे आके वो समझाने की कोशिश करेगा बारी बारी, फिर दूसरा ग्रुप, फिर तीसरा ग्रुप, तो इससे पांच चैप्टर भी हो जाएंगे, योजना भी हो जाएगी और बच्चे एक सामाजिक श्रेणी में भी आ जाएगी। इसके साथ साथ है शारीरिक भाषा। भाई <clears throat> जब आप किसी, जब आप जब आप संचार के लिए रणनीति बनाते हो तो आपकी शारीरिक भाषा अच्छी होनी चाहिए। बात करते समय आँख मिलाना चाहिए, ताकि आँख मिलाने का अर्थ है कि एक रिस्पेक्टफुली आँख मिलाना चाहिए, ऐसे नहीं कि उनको उनको अच्छा घूरे जा रहे हो आप अपने टीचरों को किसी गुस्से से, ऐसा नहीं। और आँख से संपर्क करना चाहिए। साथ ही साथ है सक्रिय श्रवण। शक <clears throat> सक्रिय श्रवण क्या होता है कि अच्छा सुनने का अभ्यास। अगर आप अच्छा सुनते हो, जो टीचर बोलता है वो वो हर एक बारीकी से से सुनने की कोशिश करते हो तो आप एक अच्छे श्रोता तो कहलाए जाओगे। साथ के साथ आपको ध्यान से सुनना पड़ेगा और इससे अगर आप ध्यान से सुनते हो तो आप तो जो टीचर के विचार, जो उनके ज्ञान, जो उनकी भावनाएँ आप तक पहुंचाने की कोशिश की जा रही है, वो आप काफ़ी ईजिली आप कैच कर पाओगे और आपका निर्माण काफ़ी अच्छी तरह हो जाएगा। तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट कर दो यार, क्योंकि आप कमेंट नहीं करते हो, वीडियो पे आते हो, बट कमेंट तो कर दो यार। आपके कमेंट हमारे लिए मोटिवेशन का कार्य करते हैं। दो पेज हो रहे हैं और क्या करें, सात क्वेश्चन है बच्चों, ये सात क्वेश्चन। जी हाँ। इसके बाद है फीडबैक। जब आप एक क्लास में एक अच्छा वातावरण इस्टेब्लिश करते हो तो आप फीडबैक लेना पसंद करते हो और फीडबैक देना भी पसंद करते हो। अगर बच्चों से पूछा जाता है कि आपका जो नया टीचर आया था ये ये आपको कैसा पढ़ा रहा था या कैसे पढ़ा रहे थे, तो बच्चे उन पे अपने अपने फीडबैक देने को तैयार होते हैं। या फिर इसी प्रकार से टीचर बच्चों से फीडबैक लेने की कोशिश करता है, भाई मैंने अभी आपको ये चैप्टर समझाया, आपके विचार में ये चैप्टर में क्या होना चाहिए था या क्या नहीं है, या फिर क्या आपके अनुभव क्या है, आपने इससे क्या सीखा, जिससे इस इस क्रिया को करने से विद्यार्थियों में आत्मविश्वास आत्म विश्वास का निर्माण किया जा सकता है और फीडबैक के समय आपकी राय को महत्व दिया जा सकता है। अगर आप बोलते हो कि सर अगर इसमें ऐसा होता है या फिर आप थोड़ा इसको ऐसे से ऐसे समझाते हो तो हो सकता है शायद अगले अगली क्लास में सर उस तरीके से समझाने की कोशिश करता। इसके साथ ही साथ है हास्यवृत्ति। हास्यवृत्ति मतलब हंसने का माहौल, थोड़ा बहुत ऐसा हँसी मजाक का माहौल भी बीच बीच में होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक पीरियड चालीस मिनट का है तो चालीस मिनट तक हँसते रहे और आप वहाँ पे चुटकुले या फिर मज़ेदार कुछ कहानियाँ सुनाते रहे, ऐसा नहीं। कभी कभार बीच बीच में हंसने का उपयोग करना चाहिए ताकि बोरियत से बचा जा सके, ताकि शिक्षकों के बीच सकारात्मक संबंध को स्थापित किया जा सके। ये जो हंसने की जो क्रिया है वो किसी चुटकुले के माध्यम से, कहानी के माध्यम से, कविता के माध्यम से, व्यक्तिगत उदाहरण के माध्यम से। लेकिन यहाँ पे व्यक्तिगत उदाहरण का अर्थ यह है नहीं है कि आप किसी बच्चे को नकारात्मक रूप में आप उसको सुनाओ कि भाई ये बच्चा तो अनपढ़ है या ये बच्चा तो ऐसा है, ये बच्चा ऐसा है, ये बच्चा पढ़ता नहीं।
ये जो व्यक्तिगत उदाहरण है ये सकारात्मक होने चाहिए, पॉजिटिव होने चाहिए, है ना। इसके साथ साथ तकनीकी कौशल, भाई तकनीकी कौशल के माध्यम से भी आप एक क्लास के वातावरण को काफ़ी अच्छा बना सकते हो। जैसे शिक्षण सामग्रियों को अप टू डेट करके, जैसे आप कंप्यूटर के द्वारा, वीडियो कॉल के द्वारा, ऑनलाइन कॉल के द्वारा या फिर वीडियो के माध्यम से भी आप अपने ज्ञान को बच्चों तक पहुंचा सकते हो। बस अब ये लास्ट आंसर है आपका। इसी के साथ साथ है आपका पूर्णता स्पष्टीकरण। पूर्णता स्पष्टीकरण में बताने की कोशिश की गई है कि जो भी आप कुछ समझाने की कोशिश कर रहे हो वो पूर्ण रूप से स्पष्ट होना चाहिए, आपके शब्द काफ़ी स्पष्ट होने चाहिए। इसमें हमेशा स्पष्ट शब्दों का प्रयोग, भाई अगर कोई टीचर किसी बच्चों को एक पाठ समझा रहा है, कुछ समझाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो समझाने के बीच में ऐसे भारी भरकम शब्दों का उपयोग कर रहा है जो बच्चों के सिरों के ऊपर से जा रहे हैं, बच्चों को उन शब्दों का अर्थ ही नहीं पता। सारा खेल शब्दों का है। अगर आपको शब्दों के अर्थ पता है तो आप बीए प्रोग्राम काफ़ी चुटकियों में निकाल जाओगे। क्वेश्चन कुछ भी हो जाए आप इजीली आंसर कर जाओगे। अगर आपको शब्दों के अर्थ ही नहीं पता तो यहाँ समस्या हो सकती है। इसीलिए कॉलेज के बच्चे, ज़्यादातर बच्चे ये सोल की बुक पढ़ना पसंद नहीं करते, क्योंकि उनका मानना है ये इसमें इतने हार्ड लैंग्वेज का यूज़ किया गया, शब्दों का यूज़ किया गया। इसीलिए यह टीचर से ये, ये एक आ, मतलब उपेक्षा अपेक्षा की जाती है कि भाई टीचर जटिल विचारों को, जटिल शब्दों को सरल करके तोड़कर बच्चों तक पहुंचाए, ताकि बच्चों को आसान शब्दों में समझ में आ जाए। भाई देखो, जितने भी टीचर होते हैं सारे टीचर अच्छे हैं। जैसे कोई हिस्ट्री का है, कोई मैथ का है, कोई साइंस का है, सारे टीचर अच्छे हैं। लेकिन जो बच्चे होते हैं वो वो कुछ टीचर को ही चुनते हैं। रीज़न ये है क्योंकि वो इसलिए चुनते हैं क्योंकि जो टीचर होता है वो अपने विचारों को सरल करके बच्चों तक जो पहुंचा दे सबसे आसान शब्दों में, जिस जिन शब्दों में बच्चों को समझ में आ जाए, तो वही टीचर बच्चों के लिए अच्छा हो जाता है। और दूसरा जो टीचर होता है वो किताबी शब्दों को या थोड़े भारी भरकम शब्दों का यूज़ करके बच्चों को समझाए तो बच्चों के लिए वही हेक्टिक हो जाता है। तो इसके साथ साथ है समय समय पर बच्चों से बातचीत करके और विद्यार्थियों से पाठ का सार अपने शब्दों में पूछना भी एक प्रकार से ये एक अच्छी अच्छे वातावरण, अच्छे शिक्षण वातावरण का उदाहरण है। तो इसी के साथ साथ वो क्वेश्चन भी समाप्त हो गया। आपसे छठा और सातवां क्वेश्चन इस प्रकार से पुट किया जा सकता है कि भाई संचार के विभिन्न साधन कौन से हैं, या ऑडियो और बहु ऑडियो और जनसंचार साधन का उल्लेख कीजिए। अगर पुट किया जाता है क्वेश्चन कि संचार के विभिन्न साधनों का उल्लेख कीजिए, तो संचार के विभिन्न साधन अभी तक आपको पता चल गए हैं भाई। ऑडियो मीडिया है, दृश्य मीडिया है, श्रव्य दृश्य मीडिया है, बहुसंवेदन मीडिया है, जनसंचार माध्यम है और मल्टीमीडिया है। अगर हम ऑडियो मीडिया की बात करते हैं तो इसमें क्या है, जैसे रेडियो के माध्यम से आपसे बातचीत करना, आप अपने विचारों को आप तक पहुंचाना, टेप रिकॉर्डर के माध्यम से, वॉकमैन के माध्यम से, एफएम के माध्यम से, है ना। तो ये ऑडियो सिर्फ जिसमें आपको आवाज़ सुनाई देती है। अगर हम मीडिया की बात करें तो दृश्य मीडिया में जैसे चार्ट हो गया, जैसे चार्ट हो गया, आरेख हो गया, ग्राफ। आपने मैथ का एग्ज़ाम दिया होगा या फिर मैथ की क्लास अटेंड करी होगी तो उसमें उसमें चार्ट के माध्यम से या फिर इकोनॉमिक्स में आरो आरेखों के माध्यम से, ग्राफ के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश की जाती है। इसके साथ साथ श्रव्य दृश्य मीडिया, भाई एक जो टीचर है वो ब्लैक बोर्ड पे चार्ट एक ग्राफ को बना देता है, ठीक है, और फिर उस ग्राफ को वर्णन करने की कोशिश भी करता है। एक तो वो दिखाई दे रहा है, दूसरा वो आपको सुनाने के लिए उसको एक्सप्लेन करना है। तो श्रव्य दृश्य मीडिया हो गया का वर्णन करता है, तो इसमें ये आ जाता है। इसके बाद है बहुसंवेदी मीडिया। बहुसंवेदी मीडिया में आ, आ जाता है कि जो आपके अंदर इंद्रियाँ हैं वो इंद्रियाँ आप किस प्रकार से कार्य करते हो, जैसे आप कैसे सुनते हो, कैसे देखते हो, कैसे समझने की कोशिश करते हो। इसके बाद है जनसंचार। अगर आप अच्छी तरह स्पष्ट रूप से सुनते हो तो आपको वो जल्दी समझ में आ जाएगा, है ना। इसके साथ ही साथ है जनसंचार माध्यम। भाई जनसंचार में क्या है, टीवी, सिनेमा, फिल्म, किताबें, पत्र इत्यादि जो कि लोगों की पहुंच में होते हैं, इनके माध्यम से भी आपसे संचार किया जा सकता है, आपसे कम्युनिकेशन की जा सकती है, आपसे बातचीत किया जा सकता है, अपने ज्ञान को आपके साथ शेयर किया जा सकता है, है ना। आ और लास्ट टॉपिक है मल्टीमीडिया। तो मल्टीमीडिया में आ जाता है online classes. Online online classes आजकल देखा गया है कि कोविड के बाद <coughs> जूम में, जूम के माध्यम से या फिर या फिर वीडियो कॉल के माध्यम से, बस Facebook, व्हाट्सएप के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश की जाती है। जूम पे ऑनलाइन ऑनलाइन क्लासेस होती है। तो मल्टीमीडिया के माध्यम से भी आपको अब आप तक अपने विचारों को पहुंचाने की कोशिश की जाती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करना मत भूलिएगा। आपके लिए एक एक खुशखबरी है, आपके लिए ये पूरे चैप्टर के नोट्स इसी प्रकार से हम देने वाले हैं। अगर आप अगर आप हमारे बेसिक कोर्स के साथ जुड़ते हो तो जो कि मात्र फिफ्टी नाइन रुपीज़ का है, तो तो आपको इसी प्रकार से पूरी बुक के पीडीएफ नोट्स दे दिए जाएंगे। साथ ही साथ अगर आप स्टैंडर्ड कोर्स के साथ जुड़ते हो, पूरी बुक की ऐसे छः से आठ वीडियो आने वाली है, उसमें आपको पूरी बुक का सिलेबस करा दिया जाएगा।
जो कि मात्र एक सौ उन्नीस रुपये का है अगर आप स्टैंडर्ड कोर्स के साथ जुड़ते हो, जिसमें आपको पूरी बुक के जो छः से आठ वीडियो आ, आने वाली है उसका स्ट्रीमिंग सिर्फ आप और, और आप ही देख सकते हो। अगर आप एडवांस कोर्स के साथ जुड़ते हो तो आपको ये दोनों कोर्स तो मिलते ही हैं, साथ ही साथ आप हमारे व्हाट्सएप तथा टेलीग्राम ग्रुप पे भी जुड़ सकते हो, जहाँ पे आप अपनी क्वायरीज को हमसे पूछ सकते हो। आप इस कोर्स से संबंधित या इस चैप्टर या फिर इस बुक में जो भी आपको हार्ड लगता है, जो इसमें समस्या आती है, आप हमसे व्हाट्सएप के माध्यम से, फ़ोन के माध्यम से आप जुड़ सकते हो। आप पूछ सकते हो कि सर मुझे ये टॉपिक समझ में नहीं आ रहा या ये चैप्टर नहीं आ रहा। केवल और केवल आपके लिए हम वो वीडियो लेके जल्द से जल्द आ जाएंगे। तो आप जुड़ो मत जुड़ो, लेकिन यार कमेंट जरूर कर दो, क्योंकि आपके कमेंट हमारे लिए मोटिवेशन का कार्य करते हैं। अगली क्लास तक, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।